Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, today in this video we are going to start a new chapter of class 3 English, which is The Yellow Butterfly. पीली तितली, येलो बटरफ्लाई आपको यहाँ पिक्चर में दिखाई दे रही है, ये इन्हीं की ये कहानी है। तो स्टोरी को रीड करेंगे, लेकिन उससे पहले चैप्टर में जो न्यू वर्ड्स आए हैं उनके मीनिंग आपको बताए जाएंगे। यानी कि सबसे पहले हम वर्ड मीनिंग करेंगे, then chapter की रीडिंग होगी, उसके बाद Explanation. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर कोई भी बच्चा नया हो चैनल पर, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सबसे पहला वर्ड है अराउंड। अराउंड मतलब होता है चारों तरफ। कैच, कैच करना, पकड़ना। साइलेंटली मतलब चुपचाप, बिना आवाज़ किए। फ्लोट करना, तैरना। प्रिटी मतलब होता है बहुत ब्यूटीफुल, सुंदर। क्लाइंब, चढ़ना। चेज, चेज करना, किसी का पीछा करना। एवरीवेयर मतलब हर जगह। एस्केप, बचना। फ्लटर, फ्लटर करना अपने विंग्स को मतलब फड़फड़ाना। ट्विस्टेड, ट्विस्ट करना, मोड़ना। ओके, तो ये आपके न्यू वर्ड्स हैं। ट्विस्टेड, मोड़ना, फ्लटर, फड़फड़ाना, एस्केप, बचना, तीनों ही नए हैं। एवरीवेयर शायद आपने पहले भी पढ़ा हो, हर जगह। चेज, पीछा करना, क्लाइंब आप जानते होंगे, चढ़ना, प्रिटी भी आपको पता होगा, सुंदर, फ्लोट करना, तैरना, साइलेंटली चुपचाप, कैच पकड़ना एंड अराउंड चारों तरफ। चलिए इसी के साथ हम चैप्टर शुरू करते हैं। Unit 5 chapter 2, the yellow butterfly. A yellow butterfly flew around in Sonu's garden. Flew जो वर्ड है ये फ्लाई से बना है। फ्लाई मतलब होता है उड़ना। सो एक येलो बटरफ्लाई थी, येलो कलर की बटरफ्लाई तितली, जो उड़ रही थी चारों तरफ इन सोनूज गार्डन, सोनू के गार्डन में, सोनू के बगीचे में एक येलो कलर की बटरफ्लाई चारों तरफ उड़ रही थी। Sonu saw the butterfly, he ran to catch it. Sonu ने बटरफ्लाई को देखा। सॉ सी से बना है, सी मतलब होता है देखना, सॉ मतलब भी देखना। तो सोनू ने बटरफ्लाई को देखा, he ran to catch it. Catch करना मतलब पकड़ना, और वो उसे पकड़ने के लिए दौड़ता है, रन करता है। The butterfly flew to the rose bed, और बटरफ्लाई जो है वो उड़ जाती है। कहाँ पर चली जाती है? रोज़ बेड, वो जो गुलाब के फूलों की क्यारी थी इसके गार्डन में, उन पे जाके वो बैठ जाती है। It sat on a red rose, और वो एक रेड रोज़ पर, लाल रंग के गुलाब पर बैठ जाती है, जैसा कि आपको यहाँ पर पिक्चर में ये दिखाई दे रहा है।
Now I can catch it said Sonu. Sonu कहता है नाउ मतलब अब अब मैं इसे कैच कर सकता हूँ। He walk slowly and silently to catch the butterfly. वो वॉक करता है, वो चलता है स्लोली, बहुत धीरे धीरे और साइलेंटली चुपचाप। वो बहुत धीरे धीरे और चुपचाप जाता है to catch the butterfly, butterfly को कैच करने के लिए। आपने देखा होगा थोड़ी शोर, थोड़ा शोर अगर होता है तो बटरफ्लाई एकदम से उड़ जाती है, तो वो उसको पकड़ने के लिए चुपचाप जाता है। He came closer closer and still closer. वो धीरे धीरे पास आता जाता है बटरफ्लाई के पास, पास और पास। बट then, लेकिन फिर क्या होता है, off flew the butterfly. Butterfly वहाँ से भी उड़ जाती है। Where did the butterfly go? ये बटरफ्लाई कहाँ गई? Near the garden was a pond. Near मतलब पास में, गार्डन के पास में एक पॉन्ड था, एक तालाब था। In the pond was a white lotus. और उस पॉन्ड में, उस तालाब में, ये देखिए वाइट कलर का एक लोटस था, एक कमल का फूल था। यहाँ पर आपको ये दिखाई दे रहा है। तो उस पॉन्ड में एक वाइट कलर का लोटस था। Around it grew round leaves, और उसके चारों तरफ गोल पत्तियाँ उगी हुई थी। दिखाई दे रही है आपको राउंड लीव्स, यानी कि लोटस की जो लीव्स होती है वो राउंड होती है और वो फ्लोट करती रहती है पानी के ऊपर। They floated in the water, और वो पानी के ऊपर सभी तैर रही थी। The butterfly sailed on floating leaf. Butterfly क्या करती है, फ्लोटिंग लीफ पे बैठ जाती है जो तैर रही थी, और उसके साथ साथ वो भी सेल करने लगती है। Sonu went splash into the water. Sonu छपाक से पानी में कूद पड़ता है। स्प्लैश आवाज़ होती है जब पानी में कोई चीज़ गिरती है तब जो आवाज़ आती है ना उसको स्प्लैश बोलते हैं। तो जैसे ही वो पानी में कूदता है, छपाक से पानी में कूद जाता है। And off flew the butterfly. उसके कूदते ही बटरफ्लाई उड़ जाती है, क्योंकि थोड़ा सा भी शोर अगर थोड़ा सा पीछे होगा तो बटरफ्लाई वहाँ पर फिर रुकती नहीं, उनको भी डर लगता है, उन्हें पता है कि कोई उनको पकड़ सकता है। बटरफ्लाई वहाँ से भी उड़ जाती है। वेयर वॉज it? अब ये कहाँ गई? सोनू लुक्ड अप, सोनू ऊपर देखता है। He looked down, वो नीचे देखता है। नियर द वॉल, दीवार के पास में, वॉज अ पीच ट्री, एक पीच ट्री था। पीच को हिंदी में आड़ू बोलते हैं अगर आपने खाए हो। It had pink flowers, और उस पीच ट्री के पिंक कलर के फ्लावर्स थे। The butterfly sat on a pretty flower. Butterfly जाके एक बहुत सुंदर से फ्लावर पर बैठ जाती है।
I can catch you shouted Sonu. Sonu अब ज़ोर से शाउट करता है। शाउट करना मतलब चिल्लाना। ज़ोर से चिल्लाता है I can catch you, मैं तुम्हें पकड़ सकता हूँ। He climbed up the tree, वो पेड़ के ऊपर चढ़ता है। अप अप ही क्लाइम्ड, और ऊपर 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 चढ़ता रहता है। बट लेकिन फिर से क्या हुआ? Back it flew down from the tree. Butterfly उड़ के पेड़ से नीचे आ जाती है। Sonu jumped down too, Sonu भी नीचे जंप कर देता है, एकदम से छलांग लगा देता है ऊपर से ही। He chased the butterfly, वो बटरफ्लाई को चेज करता है, उसका पीछा करता है फिर से। फ्रॉम द रोज़, रोज़ पहले तो गुलाब के फूल पर, टू द लोटस, फिर लोटस जो कमल का फूल है वहाँ, and up the peach tree, फिर पीच ट्री पर भी उसने उसका पीछा किया। बट लेकिन he could not catch the butterfly, वो बटरफ्लाई को पकड़ नहीं पाता है। Sonu could not see it at all, और अब सोनू को वो बिल्कुल दिखाई नहीं दे रही है बटरफ्लाई कहाँ गई। He looked everywhere, वो सब जगह देखता है। एट लास्ट, और आखिरकार ही सॉ द बटरफ्लाई, आखिरकार उसको बटरफ्लाई दिखाई देती है। There was a big spider's web in the peach tree, उसने देखा कि पीच ट्री के ऊपर, वो जो आड़ू का पेड़ था उसके ऊपर एक बड़ा सा स्पाइडर का वेब है। वेब मतलब जाल, स्पाइडर तो आप जानते ही हैं, मकड़ी को कहते हैं। तो उसके ऊपर एक मकड़ी का जाल था। The butterfly was caught in the spider's web, और बटरफ्लाई जो है वो फंस जाती है, पकड़ी जाती है उस स्पाइडर के वेब में। तो वो उस वेब में, उस जाल में फंस गई थी butterfly. It looked sad as it try to escape. Escape करना मतलब बचना। जब वो बचने की कोशिश कर रही थी तो बहुत सैड दिख रही थी, बहुत दुखी दिख रही थी, क्योंकि उसको लगा शायद अब मैं फंस गई हूँ, अब मकड़ी उसको खा जाएगी। स्पाइडर के वेब से निकलना भी बहुत मुश्किल है। It fluttered its wings, वो अपने विंग्स को, अपने पंखों को फड़फड़ा रही थी। It twisted and turn, कभी इधर मुड़ रही थी, उस तरफ टर्न कर रही थी, किसी तरीके से उससे निकल जाए। But it could not escape, लेकिन वो उससे निकल नहीं पा रही थी। एस्केप मतलब बच नहीं पा रही थी। The spider's web held it tight, spider के वेब ने उसको टाइट से, बहुत मजबूती से पकड़ लिया था। स्पाइडर के वेब में क्या है, जितना फ्लटर करेंगे, जितना ट्विस्ट एंड टर्न होंगे, उतने ही ज़्यादा आप और फंसते जाएंगे। ऐसे वो अपना वेब बनाती है। पुअर बटरफ्लाई, बेचारी butterfly. In the middle of the web was a big spider, और उस वेब के बिल्कुल बीच में एक बड़ी सी स्पाइडर थी। It looked hungry, वो भूखी भी लग रही थी।
It wanted to catch the butterfly, वो बटरफ्लाई को अब पकड़ना चाह रही थी। Closer and closer crawled the black spider. वो जो ब्लैक स्पाइडर थी क्रॉल करके चल के धीरे धीरे पास आने लगती है। रेंग के मतलब क्रॉल करना। किसके पास आती है? बटरफ्लाई के पास। Before the hungry butterfly, before the hungry spider could grab it, इससे पहले कि वो भूखी जो स्पाइडर है वो उसको ग्रैब कर ले, पकड़ ले, सोनू रैन, सोनू दौड़ता दौड़ता है and it caught the butterfly, और बटरफ्लाई को पकड़ लेता है। It was so pretty, वो जो बटरफ्लाई थी वो बहुत सुंदर थी। It had brown spots on its yellow wings, उसके येलो विंग्स पर ब्लैक स्पॉट्स थे। Sonu loved the little butterfly, Sonu कुछ वो छोटी सी जो बटरफ्लाई थी वो बहुत प्यारी लगी। But it look sad in Sonu's hand, लेकिन वो सोनू के हाथों में बहुत सैड लग रही थी। अब बटरफ्लाई को उड़ना पसंद है, इधर उधर फ्लावर्स पे जाना, फ्री रहना, जब आप उसको पकड़ते हैं तो उसको अच्छा नहीं लगता, तो उसको उसके हाथ में भी वो सैड लग रही थी। Sonu wanted it to be happy, और सोनू चाहता था कि बटरफ्लाई हैप्पी रहे। तो अब वो क्या करेगा? गो सेड सोनू, सोनू कहता है जाओ, फ्लाई अवे, यहाँ से दूर उड़ जाओ। He let the butterfly go, और उसने बटरफ्लाई को जाने दिया। It sat on the red rose, वो जाके रेड रोज पर बैठी। It flew to the peach tree, वो पीच ट्री के ऊपर बैठी। And then sailed on the lotus leaf, lotus leaf के ऊपर बैठकर सेल भी कर रही थी, घूम रही थी पानी में। It flew merrily from flower to flower, merrily मतलब खुशी से, वो बहुत खुश होके एक फूल से दूसरे फूल पर जा रही थी। Sonu watched it fly and fly, Sonu देख रहा था वो उड़ रही है constantly. The butterfly flew all around Sonu's garden, butterfly Sonu के गार्डन के चारों तरफ उड़ रही थी। Happy and free once again, फिर से वो खुश थी और फ्री भी थी। एक बार वो बहुत सैड हो गई थी और पकड़ी गई थी, बट फिर से वो खुश हो जाती है और फ्री भी हो जाती है। सोनू भी खुश एंड बटरफ्लाई भी खुश। तो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, ये था आपका चैप्टर जो लिखा है नीलिमा सिन्हा जी ने। राइटर का नाम आप याद रखेंगे। होपफुली चैप्टर आपको पसंद आया हो। न्यू वर्ड्स, एस्केप मतलब बचना, पॉन्ड मतलब तालाब, पीच मतलब आड़ू का पेड़, क्लाइंब करना मतलब चढ़ना, कैच पकड़ना, मिडल बीच में, हंगरी भूखा, फ्लोट करना तैरना, शाउट करना चिल्लाना, चेज करना पीछा करना, फ्लटर फड़फड़ाना, ट्विस्ट करना मोड़ना। ओके, क्वेश्चन आंसर्स जैसा कि मैंने कहा हम दूसरी वीडियो में करेंगे। सो, अभी के लिए इतना ही। Thank you so much for watching.